आज का टापिक हमारा है जेनेटल हर्प्स एस सिलूलर लाइप में वाइरस के हवाले से बहुत कुछ इससे पहले डिस्कुशन हो चुकी है दिर स्टुडेंट जेनेटल हर्प्स हर्पी क्या होते है याद रखिए कि अक्सर वेश्टर यह एक ऐसा वायरस है जिसको हम एच एस वी वायरस कहते है यह वायरस इस वायरस के गिनोम जेनेटिक मिटीरियल डबल स्टिंडर डीने पर मुस्तमिल है और उसके उपर एक इडिशनल लीपो प्रोटीन का लेयर है जिसको हम एन्वेलिप कहते है यह वायरस दो किसम का होता है एच एस वी दो किसम का होता है एक एच एस वी हर भी सेंपलिक्स वायरस टाइप वन जो के ओरल एन्फेक्शन कास करता है और एक दूसरा टाइप हर भी सिम्पल वायरस टाइप टू जिनिटल हर भी स कास करता है याद रखिए कि हर भी स क्या चीज़ है जब बाड़ी के स्पेसिपिक पार्ट जैसे माउट या मेल का सिक्स आरगन पीनस या फीमिल का सिक्स आरगन वीजाइना में अलसर यानि दाननुमा जिसम पैदा हो जाते हैं चोटे-चोटे दाने जिसके अंदर फ्लूड भी मुजूर हो और वो पट जाते हैं तो पिर हम इसको कहते हैं हर भी यानि बलस्टर चाले जिसको कहा जाता है ठीक है ना इन्शालला इस वीडियो में आपको कुछ तसावीर भी मैं आपके साथ पिक्चर भी शेयर करूंगा कि माउट के राउंड आपको चाले नज़र आएंगे तो फिर आपका कंसेट और भी क्लियर हो जाएगा याद रखिए कि ये आपके कॉर्स में चुंके हर्बी सिंप्लिक्स वाइरस टाइड टू से जो बिमारी कास करती हैं जिसको जैनिटल हर्ब्स कहा जाता है वो discuss किया जा चुका है तो उस हवाले से सबसे पहले genital herbs अब genital का मतलब क्या है genital का क्या मतलब है six organ अब अगर ये male के अंदर six organ है तो पिर वो तो penis होगा और अगर female के अंदर है तो वो विजाएना होगा अब किस के बाद है herby herbs herbs का मतलब है blaster ulcer जखमी होना यानि जब कोई part genital part यानि six organ जब वो उसके इर्द गिर्द blaster पैदा हो जाते है एक खास किसम के वाइरस से जिसको herby simple simplex type 2 कहा जाता है उस वाइरस की वज़ा से तो पिर हम उस contogenous disease को contogenous disease उस disease को कहा जाता है कि जो कि एक infected person से healthy person में through contact transfer हो जाती है यानि एक आदमी से दूसरे आदमी तक बिमारी पेलता है बिमारी एक बिमार आदमी के जरीए तुझे ना तुझे ना तुझे डिफिरिशन क्या है यह contogenous disease है और वाइरल सिक्चूली ट्रांसमेटिड डिजीज इन विच बिलस्टर इपियर और जिनेटर यानि सिक्स आरगन पर जब चाली नजर आते है बिलस्टर नजर आते है चोटे चोटे दाने नजर आते है याद रखिए कि यह बिलस्टर बाडी के मुखतले पार्ट्स में आपको नजर आएंगे लिप्स यहाँ पर भी आपको नजर आ सकते है यहाँ पर भी आपको नजर आ सकते है पेस पर भी आपको नजर आ सकते है नोस पर भी नजर आ सकते है आईस पर भी तरोट पर भी और मुकस मेमरेन पर यानि मुख के अंदर और रिक्टर विजाएना और पीनस पर ये सारे जगों में आपको بलस्टर नजर आते है लेकिन जेनिटल हार्प्स वो डिसारडर है जिसमें आपको सिक्स आरगन पर जब बलस्टर नजर आए और वो हर्बी सिम्प्लिक्स टाइब टू वाईरस से जो बिमारी कास करें तो हम उस बिमारी को कहते है जेनिटल हाइपस देगे ना याद रखिए कि ये वाइरस जब अंदर चला जाता है इस वाइरस की इन्फिक्शन से ये सिंटम जो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो या तो हफ़ते के बाद या महीने के बाद या साल के बाद आपको नज एक सेम्टम है यानि आम तोर पर जो नजला और जोकाम की सुरत में आपको ये ये इस ये लामत नज़र आएगा और दुसरे क्या है जर्नल वीक्निस है बादी में आपको कमजूरी नज़र आईगी तिसरे क्या है इचिंग है यानि जेनिटल आरगन पर आपको खारश सकता है सर भी आपका दर्द इसमें क्या जा सकता है जब आपको पेशाप आए ड्यूरिंग यूरिनेशन आपको पेन भी मखसूस हो सकता है और इसकी इलावा जो चोटे-चोटे लाइम नोड है वो स्विल भी हो सकते यनि पट भी जा सकते हैं इसकी इलावा जो नए बच्च दिनों के दौरान टीक हो जाता है ये इसका इलाज नामुम्किन है अभी तक पासिबल नहीं है याद रिखिए कि इस बेमारी के इलामते तुरूरती लाइफ जारी रहती है बहरहाल जो इसका क्रानिक स्टेज है इक्यूट स्टेज है जिसमें इसकी शिद्ध ज्यादा हो वो साथ से दस दिनों तक होग सकती है इन आप जी तो जी क्या है ट्रास्मेशन इसके क्या है सिक्स हाफ अनी काइंड य sections जिस तरह का सिक्स प्याफ करते हो ये ट्रास्मेशन का खरया है दूसरा चू कि ये कंटीजिनस डीजिस है एक परसन से healthy person 아 oriented से क्या है हेल्दी परसंगी तरफ ट्रास्मिट होती है तो यह सिक्स आफ इनी का है शेरिंग यो टैली साइब आप जो चीजों को जिन चीजों को इस्तिमाल करते हैं जैसे स्रेंज है और राजर है बलेड है या आपके जो काने के बरतन है उसको अगर आप इस्तिमाल कर रहे ह तो उसी भी शेरिंग सी भी क्या हो सकता है जी क्लोस जैनिटर स्केंट तूसके इन कंटे यानि वो शख्ष जिसको आल्रीड ये विमारी हो चुकी है और आप उसके साथ अपने स्केंट को टच कर रहे हो कंटेक कर रहे हो फॉरा मादर टू चाइंट यानि वो मादर जो अगर आप मिसाल के तोर पर इन्फेक्टेड परसन हो चोटा बच्चा है रास्ते में या अपना बच्चा है उसको अपने किस कर लिया तो इसी भी जरिटल हर्प्स क्या हो सकता है या कोई पराया है या कोई औरत हो ठीक है ना तो ये सारे किसिंग की सुरफ में भी और मेक कीट चोटे बचों को आप क्या करें उसकी मेक अप करते वकर ते करना उसको खुबसूरत या उसकी मेक अप करने की तورान भी हो सकता है कि अगर मेक अप करने वाला गारिटल हर्प्स का क्या हो एफेक्टड़ हो प्रिट में नू इफेक्टिव ड्रग और विक्सीन क्योंकि इस वायरस का शिप अक्सर चेंज होता रहता है तो हम किसी भी ड्रग्स इफेक्टिव ड्रग्स या विक्सीन को इस बिमारी के लिए इस्तिमाल नहीं कर सकते इसके इलावा इंटिवायरल मैडिसन है यह इस बिमारी की शित्व को कम कर सकता है प्रिविंशन में क्या है अब जो इसके ट्रास्मेशन के जराए है इसको आपने इवायर्ट करना है यानि इवायर्ट इवायर्ट डूनाट शियरिंग योटैने शर्फ डूनाट क्लोस कंटेक जैनिटल हर्फ तो सकें कंटेक और इसके इरावा जैनिटल हाइजिरिक कंडिशन शूड भी मिल्टे यानि सफाई का आपने खास ख्याल करना है इवायर्ट सकें कंटेक और आपने सेक्चूल एक्टिवीट को डूरिंग ट्रीट में आपने नहीं करना है तो ये इसके क्या है प्रेवेंशन इसके बादे का और चोटा सा टापिक है इन्शालला बहुत जल आपके सामने मैं बनाओंगा वीडियो इस वीडियो में अगर आपको कुछ कमी लगी हो आपका कुई कंसर्ट नहीं क्लियर हो रहा है तो लाज़मी तोर पर क्या करें आप अपना फीड़ बेग दें जितना आपके कॉर्स के मताबक था उतना ही मैंने मुनासिव समझा कि आपको क्या करो आपको पढ़ाओं बाकी इसके हवारे से बहुत ज्यादा मालुमात है, इन्फार्मेशन है लेकिन चुँके वक्त और कॉर्स हमें ये इजाज़त नहीं देता इस वज़ा से अगर किसी को इस हवाले से बहुत ज्यादा इन्फार्मेशन चाहिए तो इन्शाला हम वो पर कमेंट बाक्स में लाजमी तोर पर कमेंट्स करें इन्शाला हम, मैं कोशिश करूँगा कि उसको बहुत ज्यादा इन्फार्मेशन इस हवाले से किल बारहाल ये एक कंटेजिनिस डिजीज ती जो हर हवाले से आपने हर जगा जितनी भी वायरस से बिमारी अपेलती है इसमें आप देख रहे हो कि अगर हम इस्लामिक प्रिंसिपल और रूर्स को फालो करें तो इन्शाला बहुत हद तक हम इसे निजाद पा सकते हैं इजाद चाहता हो अपने दौाओं में याद रखी खुदा आफिस